बात कर लेते हैं, चर्चाओं में रहा झारखंड, जो कि अपने सीएम की वजह से चर्चाओं में रहा और भ्रष्टाचार का मुद्दा झारखंड में सबसे ज्यादा इन दिनों देखने को मिला है। हेमंत सोरेन हालांकि फिलहाल जेल में है। चौदह सीटें यहां पर लोकसभा की हैं। 2019 में बीजेपी ने बारह सीटें जीती थी और इस बार भी opinion poll ये बता रहा है कि कोई भी नुकसान बीजेपी को झारखंड में होता हुआ नजर नहीं आ रहा है। बारह सीटें बीजेपी अभी भी जीत सकती है। JMM पिछली बार भी एक सीट जीत पाई थी, एक सीट JMM जीत सकती है। आजसू की अगर आप बात करेंगे तो एक सीट आजसू यहां पर जीत सकता है, यानी कांग्रेस जो पिछली बार एक सीट जीती थी, हालांकि कांग्रेस की वो सांसद जो हैं वो भारतीय जनता पार्टी में शामिल हो चुकी हैं और सिंहभूम से उन्हें भारतीय जनता पार्टी ने चुनावी मैदान में उतार भी दिया है। फिलहाल ये बता रहा है झारखंड का opinion poll कि बीजेपी को कोई नुकसान नहीं है। ये opinion poll का आंकड़ा समीर जी आपके मुताबिक ये इसमें और कोई गुंजाइश आप देख रहे हैं, बारह में कोई इजाफा देख रहे हैं या घट सकती हैं बीजेपी की सीटें?
नहीं, मुझे लगता है भारतीय जनता पार्टी का प्रदर्शन ऐसा ही रहने वाला है। एक सीट जरूर जेएम को जा, जा सकती है, जो राजमहल की सीटें पिछली बार भी जेएम वो सीट को जीती थी, और हेमंत सोरेन के साथ थोड़ा अगर आदिवासियों का सेंटिमेंट काम करता है तो एक आध सीट पर और फर्क पड़ सकता है। लेकिन भारतीय जनता पार्टी ने जिस हिसाब से वहां पर काम किया है और जेएम की सरकार जिस तरह से भ्रष्टाचार में लिप्त रही है, मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ईडी के द्वारा गिरफ्तार हो गए, मुख्यमंत्री बदल दिए गए, तो जमीनी स्तर पर जो हेमंत सोरेन सरकार के खिलाफ एक नाराजगी है, मुझे लग रहा है उसका फायदा भारतीय जनता पार्टी को मिलेगा। और आदिवासी वर्ग के लिए जिस तरह से प्रधानमंत्री मोदी ने योजनाएं वहां पर लागू की है, प्रधानमंत्री मोदी लगातार झारखंड दौरा करते रहे, आदिवासी क्षेत्रों में घूमते रहे, संगठन ने बहुत काम किया, तो मुझे लग रहा है कि झारखंड में भारतीय जनता पार्टी बारह सीटें जीतेगी। तेरह सीट जो एक सीट आज उसको दी जा रही है ऑल झारखंड स्टूडेंट यूनियन की, वो भारतीय जनता पार्टी की सहयोगी दल है, तो मुझे लग रहा है तेरह सीटें भारतीय जनता पार्टी और एनडीए मिलकर जीत रहा है, जिसमें भारतीय जनता पार्टी बारह जीतेगी। तो यह प्रदर्शन होने वाला है भारतीय जनता पार्टी का, इसमें कोई दो राय नहीं।
अब देखिए ग्यारह सीटों पर बीजेपी ने अपने कैंडिडेट भी उतार दिए हैं। दुमका की बात करेंगे तो बीजेपी के सुनील सोरेन ने पूर्व सीएम शिबू सोरेन को यहां से हराया था। बीजेपी ने एक बार फिर से उनको ही टिकट दिया है, उन्हें ही मौका दिया है। गोड्डा की जो सीट है वो निशिकांत दुबे की वजह से चर्चाओं में रहती है। निशिकांत दुबे यहां से सांसद हैं। पौने दो लाख वोट से निशिकांत दुबे जीते थे और बीजेपी ने फिर से उन्हें कैंडिडेट बनाया है। वहीं कोडरमा बीजेपी के अन्नपूर्णा देवी सांसद हैं। बाबूलाल मरांडी को साढ़े चार लाख वोटों से इन्होंने हराया था। अब मरांडी बीजेपी में है। बीजेपी ने अन्नपूर्णा देवी को फिर से कैंडिडेट बनाया है, यानी वो भी इस सीट से जीत सकती हैं, ऐसा opinion poll हमारा बता रहा है, क्योंकि बारह सीटें बीजेपी जीत सकती है। जो पिछली बार बीजेपी ने बारह सीटें जीती थी, इस बार हालांकि झारखंड में भी वो सिलसिला जारी है, कुनबा टूट रहा है कांग्रेस का और जो गीता कोड़ा है वो शामिल हो गई है भारतीय जनता पार्टी में। कोई हैरानी आपको निर्णय इसमें नजर आती है जिस तरीके से opinion poll झारखंड का नजर आ रहा है, खासकर आदिवासियों पर फोकस बीजेपी का रहता है, ये उसी का रिफ्लेक्शन है?
बिल्कुल, इसमें इन परिणामों में मुझे तो कोई हैरानी नज़र नहीं आ रही है, क्योंकि आप देखिए अगर झारखंड का राजनीतिक घटनाक्रम भी, तो bjp जहां अपने कैंडिडेट्स अनाउंस कर चुकी है पूरे, और गिरिडीह की सीट शायद अपने सहयोगी के लिए जो छोड़ रखी है, इसके अलावा अगर आप विपक्ष को देखें तो अभी तक उनका जो कोएलिशन है उसमें कोई कॉन्क्रीट डिसीजन वो लोग अभी तक सीट शेयरिंग पे ले नहीं पाए। हालांकि ये बताया जा रहा है कि एक फार्मूला तय हुआ है जो 17 मार्च के बाद अनाउंस किया जाएगा, लेकिन आप देखिए कल इलेक्शन अनाउंस हो रहे हैं, लेकिन अभी तक कोई क्लैरिटी नहीं है इंडिया अलायंस के पास के किस प्रकार से आगे बढ़ना है। और रही बात आपने जो आदिवासी क्षेत्रों की बात की, आप देखिए अभी रिसेंटली जो छत्तीसगढ़ के परिणाम आए, bjp की जीत का सबसे बड़ा कारण ही था आदिवासी स्ट्रांग होल्ड्स में जाकर के किस तरह से उन्होंने दोबारा अपने आप को रिवाइव किया। और मैं आपको बता दूं इंटरकनेक्टेड है ये छत्तीसगढ़ और झारखंड का जो पूरा आदिवासी इलाका है, तो जाहिर सी बात है bjp का वहाँ पे भी आ, आ, जो अपना क्लाउड है वो मजबूत होगा। हालांकि हेमंत सोरेन के प्रति एक सिंपैथी हो सकती है आदिवासी वोटर्स के अंदर, लेकिन फिर भी जिस प्रकार से योजनाएं इम्प्लीमेंट की गई हैं, जिस प्रकार से एक कनेक्ट दोबारा री एस्टेब्लिश किया गया है पार्टी द्वारा, जाहिर सी बात है कोई बहुत ज़्यादा परिणामों पे उसका असर होता हुआ मुझे इस वक्त तो नहीं दिख रहा है।
जब हेमंत सोरेन जेल गए थे समीर जी, इस बात की चर्चा की गई थी कि आदिवासी वोट बैंक का कहीं डेंट bjp को ना लग जाए, और उसके बाद हेमंत सोरेन का जब जब मीडिया के सामने आना, अपने आदिवासी होने की बात को कहना, आदिवासी सेंटिमेंट को जगाना, ये कोई भी बात काम आती हुई नजर नहीं आ रही है हेमंत सोरेन को।
निश्चित रूप से हेमंत सोरेन जरूर कोशिश कर रहे हैं और झारखंड मुक्ति मोर्चा इस बात की कोशिश कर रही है, लेकिन प्रधानमंत्री मोदी ने जिस तरीके से झारखंड में दौरा किया और बिरसा मुंडा की जयंती पर जिस तरह से झारखंड में वह गए थे और जनजातीय गौरव दिवस उन्होंने मनाने की घोषणा की थी बिरसा मुंडा के जयंती पर, तो मुझे लग रहा है कि वहाँ पर जो योजना भी लागू की है केंद्र सरकार ने जनजातीय लोगों के लिए, सिकल सेल के लिए जिस हिसाब से वहाँ पर काम किया गया है, मुझे लग रहा है जमीनी स्तर पर प्रधानमंत्री मोदी का काम वहाँ बोल रहा है। लाभार्थी का एक बड़ा वर्ग आदिवासी वर्ग में भारतीय जनता पार्टी ने तैयार किया है, वो जो झारखंड में भी तैयार किया है, वो छत्तीसगढ़ के अंदर भी तैयार किया है, मध्य प्रदेश के आदिवासी बहुल सीटों पर भी किया है। तो मुझे लग रहा है जो योजना है केंद्र सरकार ने आदिवासी लोगों के लिए लागू की थी, उसका फायदा भारतीय जनता पार्टी को विधानसभा चुनाव में मिला छत्तीसगढ़ के अंदर और अब लोकसभा चुनाव के अंदर भी मिलने जा रहा है। और आदिवासी वर्ग भले ही हेमंत सोरेन आदिवासी हो, लेकिन एक बड़ा वर्ग है जो भारतीय जनता पार्टी को वोट करने जा रहा है और यही 2019 के चुनाव में दिखा था। और उसके बाद जिस तरीके से योजना जमीनी स्तर पर उतरी है, अब 2024 में भी वह झारखंड में देखने को मिल रहा है।
अच्छा, एक और बड़ी खबर जो झारखंड के इस opinion poll से समीर जी समझ में आ रही है वो ये कि कांग्रेस अपना खाता भी नहीं खोल पाएगी। एक सीट 2019 में उसने जरूर पाई थी सिंहभूम, लेकिन इस बार वो सीट भी भारतीय कांग्रेस जीते ऐसा opinion poll नजर नहीं दिखा रहा है।
निश्चित रूप से मुझे लगता है कांग्रेस का जो पूरे देश में हाल है वही झारखंड में होने वाला है। एक सीट मधु कोड़ा की पत्नी जो निर्दलीय मुख्यमंत्री बने थे और करप्शन के आरोप में काफी उनके ऊपर लगे थे, उनकी पत्नी गीता कोड़ा सिंहभूमि से जीती थी 2019 में कांग्रेस के टिकट पर। अभी पिछले महीने उन्होंने भारतीय जनता पार्टी ज्वाइन कर ली और भारतीय जनता पार्टी ने वहां से टिकट दे दिया। कांग्रेस का संगठन वहां लगभग खत्म हो चुका है और मुझे लग रहा है विधानसभा चुनाव में भी कांग्रेस की यही स्थिति है। झारखंड मुक्ति मोर्चा पर उसकी निर्भरता ये बताती है जिस तरीके से। और आप देखिए जब अभी राज्यसभा का चुनाव हुआ था तो पिछली बार कांग्रेस ने वहां पे राज्यसभा जो अभी साहू, धीरज साहू जिनसे साढ़े तीन सौ करोड़ रुपया निकले थे, उन्हें झारखंड से कांग्रेस ने राज्यसभा भेजा था। उनके पास कैश निकला तो कांग्रेस इस बार फिर सीट मांग रही थी कि हम अपना उम्मीदवार राज्यसभा में देंगे, लेकिन जेएम बड़ी पार्टी थी, जेएम ने उन्हें वहां से राज्यसभा सीट देने से मना किया और जेएम ने वहां से अपना राज्यसभा उम्मीदवार दिया है। तो कांग्रेस की निर्भरता जेएम के ऊपर बहुत ज्यादा है। विधानसभा चुनाव ही पांच महीने के बाद होने वाले हैं, तुरंत लोकसभा चुनाव के बाद।
ठीक
तो मुझे लग रहा है कि वहां पर कांग्रेस जेएम पर निर्भर रहेगी और कांग्रेस का बहुत जमीनी संगठन वहां बचा नहीं है।
वो भी
ठीक है, निर्णय इसको ऐड करें।
बातें वो करती है कांग्रेस के, हम नए चेहरे इस बार उतारेंगे जैसा कि झारखंड के लिए बार बार कहा जा रहा है, लेकिन अगर आप ज़मीनी हकीकत वहाँ पे देखें, कांग्रेस को दोबारा रीडिस्कवर करने की अपने आप को ज़रूरत है, री इन्वेंट करने की ज़रूरत है, क्योंकि अभी भी अगर देखें आप, जैसे रांची की सीट है तो सुबोधकांत सहाय चार बार वहाँ से चुनाव लड़ चुके हैं, दो बार पिछली बार हार गए, दो पिछले दो चुनाव, लेकिन इस बार भी आप देखिए वो अड़े हुए हैं। और जब आप इस तरह के परिवर्तन नहीं ला पाएंगे, कोई नया एक्सपेरिमेंट नहीं कर पाएंगे, कहाँ से आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि आप कोई चमत्कार कर पाएंगे, वो भी तब जब नरेंद्र मोदी की एक वेव चल रही हो।
तो क्या यही वजह है कि जो गठबंधन को लेकर अभी बातें हैं वो बहुत ज्यादा क्लियर नहीं हो पा रही हैं, सीट शेयरिंग होगी कि नहीं होगी वो भी क्लियर नहीं हो पा रहा है निर्णय?
बिल्कुल, ये बहुत सारे ऐसे इश्यूज हैं जो कांग्रेस को अपने अंदर झांक के देखना पड़ेगा। हालांकि क्लेम ये किया जा रहा है कि इस बार सात सीटें कांग्रेस के खाते में जाएंगी और उसमें से पांच चेहरे वो नए उतारेंगे, लेकिन अब ये देखना पड़ेगा कि क्या सचमुच में वो ऐसी कोई एक्सरसाइज कर पाएँ कि इस एक्सपेरिमेंट के लिए वो तैयार रहें।
एक सेंटिमेंट जो जगाने की कोशिश की गई थी समीर जी, क्या उसे विपक्ष पूरी तरीके से भुना नहीं पाया? झारखंड में तो देखने को मिल रहा है ना, आदिवासी आदिवासी का जिक्र राहुल गांधी भी करते हैं, आदिवासियों का जिक्र इन दिनों खूब हुआ जब हेमंत सोरेन को जेल भेजा गया। ये सेंटिमेंट बहुत बड़ा नहीं कर पाया विपक्ष।
देखिए, चंपई सोरेन भी उसी कोशिश में कर रहे हैं। जब से मुख्यमंत्री बने हेमंत सोरेन की जगह चंपई सोरेन, वो लगातार ये बात का जिक्र कर रहे हैं कि आदिवासियों के साथ धोखा हो रहा है और हेमंत सोरेन आदिवासी है इसलिए उन्हें जेल भेजा गया है। आदिवासी सेंटिमेंट्स को कैश करने की कोशिश झारखंड मुक्ति मोर्चा कर रही है, लेकिन जमीनी स्तर पर जो संगठन होना चाहिए काम करने का, वह कांग्रेस का भी नहीं है। और हेमंत सोरेन के जेल जाने के बाद पार्टी के अंदर भी एक प्रकार से फूट पड़ रही है। उनके भाई वहां से नाराज चल रहे हैं, उनकी भाभी जो है वो नाराज चले जो मुख्यमंत्री बनना चाहती थी। और शिबू सोरेन भी पहले जेल जा चुके हैं करप्शन के आरोप में जब वो मुख्यमंत्री थे। तो मुझे लग रहा है कि शिबू सोरेन के बाद अब हेमंत सोरेन भी करप्शन के आरोप में जा रहे हैं। तो आदिवासी समाज के अंदर ये मैसेज भारतीय जनता पार्टी ने डिलीवर करने में सफल रही है और आदिवासी समाज भी ये बात मान के चल रहा है कि झारखंड मुक्ति मोर्चा पार्टी जब सत्ता में आती है तो अपने परिवार का ही सिर्फ भला करती है, बाकी आदिवासियों का बहुत भला नहीं हुआ। और भारतीय जनता पार्टी बार बार पूछ रही है कि जब शिबू सोरेन मुख्यमंत्री थे या केंद्र में मंत्री थे, हेमंत सोरेन मुख्यमंत्री बने, तो आदिवासी समाज के लिए क्या किया। मुझे लग रहा है इस बात को जनता अब समझ रही है, आदिवासी जनता। और अब प्रधानमंत्री मोदी ने जिस तरीके से वहां पर लाभार्थी वर्ग तैयार किया है, एस सी एस टी है या दूसरे ओबीसी के बीच में, वह काम कर रहा है जमीनी स्तर पर। और यही कारण है कि वोट देते समय आदिवासी ये देखते हैं कि उनके लिए प्रधानमंत्री आवास योजना में मकान किसने दिया, शौचालय किसने बनवाया, उज्ज्वला योजना के अंदर सिलेंडर किसने दिए, व्यवसाय शुरू करने के लिए छोटे छोटे लोन किसने उपलब्ध कराए। तो मुझे लग रहा है कि जिस तरीके से केंद्र की योजनाओं को जमीनी स्तर पर भारतीय जनता पार्टी ने झारखंड के अंदर और पूरे देश में पहुंचाया, वह लाभार्थी वर्ग प्रधानमंत्री मोदी को वोट करने जा रहा है। और इसी कारण पूरे देश में जो भारतीय जनता पार्टी की सीटें बढ़ रही है और खासतौर से झारखंड के अंदर यह लाभार्थी वर्ग भारतीय जनता पार्टी के फेवर में वोट करने जा रहा है।
एक सौ उनहत्तर सीटों का opinion poll अभी तक हमने बताया है और ये opinion poll ये बता रहा है कि डेढ़ सौ सीटें एक सौ उनहत्तर में से एनडीए जीत सकता है और अभी इंडिया बहुत पीछे, यानी गठबंधन अभी बहुत पीछे है। कुल अठारह सीटों पर अभी इंडिया गठबंधन की मौजूदगी या बढ़त हमें नजर आ रही है। झारखंड में बारह सीटें बीजेपी ने पिछली बार दो हज़ार उन्नीस के चुनावों में जीती थी, इस बार भी बारह सीटें जीत सकती है, आजसू एक सीट निकाल सकती है, तेरह सीटें कुल मिलाकर एनडीए की हो सकती हैं। यही कैलकुलेशन भारतीय जनता पार्टी कर रही है। एनडीए को चार सौ प्लस सीटें अगर इस बार लोकसभा चुनावों में दिलानी है तो।